नमस्ते दोस्तों, दिलीप मंडल की पाठशाला में आप सबका स्वागत है। आज हमारे पास एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है और पूरा देश इस बारे में सोच रहा है और मुझे लगता है कि आप सब भी इस मामले में काफ़ी गंभीर होंगे और सोच रहे होंगे कि आखिर इस देश की न्यायपालिका को हुआ क्या है। ये एक बहुत गंभीर बीमारी दरअसल न्यायपालिका के अंदर थी और बदला सिर्फ इतना है कि अंदर से बीमारी जो थी वो बाहर आ गई है। बीमारी नहीं थी ऐसा नहीं है, ये गंभीर समस्या न्यायपालिका के अंदर लंबे समय से पल रही थी और वो समस्या गंभीर हो गई है। देखिए, बात बात सिर्फ इतनी सी है कि न्यायपालिका इस देश की, हालांकि ये क्लेम है कि बहुत निष्पक्ष है, बहुत ईमानदार है, लेकिन न्यायपालिका के अंदर रिफॉर्म की मांग बहुत लंबे समय से हो रही है। ये मांग इस बात को लेकर हो रही है कि जजेस क्या जज को खुद नियुक्त कर लेंगे, क्या 200 परिवार पूरे देश की हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को चलाएंगे, क्या देश इस तरह से चलेगा? एक जो प्रमुख स्तंभ है देश को चलाने का, तीन स्तंभों में, वो एक स्तंभ इतना अलोकतांत्रिक कैसे हो सकता है? मैंने इस लाइव के बारे में आपसे बात की थी कि जस्टिस कर्णन ने जो सवाल उठाए थे वो उस समय क्यों कारपेट के नीचे दबा दिए गए और आज जब वही सवाल सामने आए हैं तो वो सारे जज जो अब सवाल उठा रहे हैं कि न्यायपालिका के अंदर कुछ गड़बड़ है, तो क्या ठीक यही बात जस्टिस कर्णन नहीं कह रहे थे? और जस्टिस कर्णन कह रहे थे तब वो बात बात नहीं थी, और अचानक से जब इनको लगा कि बात अपने ऊपर आ गई है, और हुआ क्या है, जस्टिस दीपक मिश्रा इस समय क्या कर रहे हैं? वो चुने हुए केस जिससे सरकार को फर्क पड़ता है, उन केस को उन बेंच को सौंप रहे हैं जो सरकार के पक्ष में फैसला करे। अब जो बाकी के न्यायाधीश हैं वो क्या करेंगे? जिन बेंच को justice Deepak Mishra critical cases सौंप रहे हैं वो तो खुश हैं, उनको अच्छा लग रहा है कि वो महत्वपूर्ण फैसले कर रहे हैं। लेकिन जो ये चार जज हैं, सीनियर जज हैं, ये कॉलेजियम के भी पार्ट हैं, इनको लग रहा है कि हमारे हाथ में तो कुछ भी नहीं है, हो क्या रहा है। और दूसरा, क्योंकि ये भरोसे के नहीं है तो ये भी तय है कि बीजेपी सरकार में इनको रिटायरमेंट के बाद कुछ नहीं मिलने वाला है। तो ये विद्रोह जो है वो दरअसल एक तरह से आप देखें तो अगर ये ईमानदार होते विद्रोह के प्रति तो जस्टिस कर्णन ने क्या यही सवाल नहीं उठाए थे? क्या हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस कर्णन ने यही नहीं कहा था कि चीफ जस्टिस अपनी मर्जी से एक एक केस का फैसला कर रहे हैं? नियम क्या है असल में, न्यायपालिका में नियम क्या है? सारे जज जो हैं वो बराबर माने जाते हैं, सबके पास बराबर अधिकार होते हैं, और चीफ जस्टिस के पास सिर्फ ये अधिकार होता है कि उनका रोस्टर तय करे और बेंच बनाए। ये दो अधिकार के अलावा आप देखें तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के एक फैसले का जितना वजन है उतना ही वजन दूसरे जज का भी है। और अगर तीन जज की बेंच है तो उसमें अगर चीफ जस्टिस बैठे हुए हैं और उन्होंने एक तरफ वोट डाला और बाकी दो जज ने अगर एक तरफ वोट डाला तो बाकी दो जज का जो फैसला है वही लागू होगा। तो दरअसल ऐसा नहीं है कि चीफ जस्टिस कोई बड़ी चीज है, कोई राजा है और बाकी जज कोई प्रजा है, ऐसा नहीं है। बहुत स्पष्ट रूप से यह है कि चीफ जस्टिस सिर्फ रोस्टर बनाने के मामले में बाकी जजों से ऊपर है। तो चेन्नई हाईकोर्ट में क्या हो रहा था? चेन्नई हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस अपनी मर्जी से यह तय कर रहे थे केस बाय केस। रोस्टर क्या होता है कि कोई बेंच या कोई जज किस तरह के केस लेगा, इसके इस, ये तय होता है कि ये बेंच जो है ये फैमिली कोर्ट फैमिली केसेस लेगी, ये क्रिमिनल केसेस लेगी, ये जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंच जो है वो इस तरह के फैसले लेगा। फैसला दरअसल मामला रोस्टर बनाने का ये है, ये नहीं है कि इंडिविजुअल जज कौन सा फैसला करेंगे, ये फैसला नहीं होता है, ये ये तय नहीं करता है चीफ जस्टिस। दीपक मिश्रा के केस में दरअसल वही प्रॉब्लम हो रही है जो प्रॉब्लम चेन्नई हाई कोर्ट में कर्णन साहब को हुई थी। चीफ जस्टिस साहब केस बाय केस, केस की प्रकृति नहीं, फैमिली केसेस एक साथ सुलझाए जाएं ऐसा नहीं है, वो उस तरह से नहीं तय कर रहे थे। वो कह रहे थे एक्स केस है इसको तुम तय करो और ये वाई केस है इसको तुम्हारी बेंच देखेगी। ये दरअसल गड़बड़ी सुप्रीम कोर्ट में हो रही है। और आप अगर उस चिट्ठी को पढ़ेंगे जो मेरे सामने खुली हुई है, उसमें स्पष्ट रूप से इन चार जजेस को प्रॉब्लम क्या है, इनकी शिकायत सिर्फ ये है कि आप अपने मन से ये तय कर दे रहे हैं कि कौन सा केस किसके पास जाएगा। ये तरीका नहीं है, क्योंकि हम भी बराबर के जज हैं, बराबर का अधिकार है। आप रोस्टर तय कर दीजिए कि ये जो बेंच है वो इस एक्स टाइप के केस तय करेगी, ये तो कर सकते हैं, लेकिन एक एक केस अगर चीफ जस्टिस तय करेगा तो इसमें दरअसल बैलेंस ऑफ पावर बिगड़ता है। मैं चीफ जस्टिस हूं और मुझे मालूम है कि एक्स जज जो है वो उस खास तरह के विचार रखता है, आरक्षण विरोधी है, मैं आरक्षण के केसेस उसको दूंगा और कभी लगेगा कि नहीं मुझे आरक्षण के पक्ष में फैसला कराना है तो मैं दूसरे जज के पास दूंगा। तो ये दरअसल जो बेईमानियां होती हैं वो उसको रोकने के लिए ये विधान है कि चीफ जस्टिस सिर्फ रोस्टर तय करेगा। तो दरअसल इस मामले में आप पाएंगे कि चार जज जो है वो सही बात कर रहे हैं, लेकिन ये सही बात कुछ समय पहले अगर अगर उस उस केस को खोल कर देखें, जस्टिस कर्णन के केस को, तो आपको पता चलेगा कि उस समय ये सात जज जो हैं इसमें से चार जज जो अभी चलमेश्वर साहब, लोकुर, जोसेफ और गोगोई, ये चारों उस सात जजों के बेंच में थे। इन लोगों ने एक अन्याय बहुत बड़ा किया और उस अन्याय, वही अन्याय अब इन पर आ रहा है तो इनको दर्द हो रहा है। वरना आप बिल्कुल सिमिलर केसेस में, बिल्कुल सिमिलर मामले में आपने ये कैसे फैसला किया कि जस्टिस कर्णन दोषी हैं? जस्टिस कर्णन अगर दोषी हैं उन सवालों को उठाने के लिए, तो जज साहब, आप चारों जज, आप लोग भी सब बराबर के दोषी हैं और आप लोगों को भी दरअसल जेल में होना चाहिए।
क्योंकि जस्टिस कर्णन कोई और बात तो नहीं कह रहे थे, वो सिर्फ़ कह रहे थे कि चीफ जस्टिस मनमानी से चेन्नई हाई कोर्ट के अपने केसेस को इधर उधर डाल रहे हैं, अपनी बेंच चुन रहे हैं और इसमें गड़बड़ियाँ हो रही हैं। तो इसी आधार पर आप जो चार जज हैं, आप पर भी क्यों ना वही धारा, उसी कानून की धारा के तहत, उसी आईपीसी के तहत आपके खिलाफ भी क्यों ना कार्रवाई की जाए। अब तकलीफ़ आपको हो रही है तो आप बाकायदा सुप्रीम कोर्ट के परिसर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। एक इंस्टीट्यूशन का आप इस तरह से अपमान कैसे कर सकते हैं अगर कर्णन ने उस इंस्टीट्यूशन का अपमान किया था? अगर वो अपमान था तो आप जो कर रहे हैं, उससे आप कौन सा सम्मान बढ़ा रहे हैं? तो दरअसल ये पूरा मामला जो है, ये जुडिशियरी के अंदर के स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स की वजह से आ रहा है। इस जुडिशियरी की इस समय सबसे बड़ी दो समस्याएँ मैं चिन्हित करता हूँ। सबसे बड़ी समस्या तो ये है कि इसमें जो भारत का संविधान है, जो बाबा साहब ने ड्राफ्ट किया और पूरी संविधान सभा ने लागू किया, एक मिलकर सबने सबने संविधान जो बनाया, उसमें स्पष्ट रूप से ये विधान है कि हायर जुडिशरी में जजों की नियुक्ति में कार्यपालिका की भी भूमिका होगी। कार्यपालिका जो है वो जो जजेस की राय से इस बात को तय करेंगे कि कौन जज बनेगा। लेकिन जजेस जो केसेस हुए, तीन जज केस, जजेस केसेस हुए, और इसके बाद ये पूरा अधिकार जजों ने अपने हाथ में ले लिया। सीनियर मोस्ट जो जजेज हैं वो कॉलेजियम बनाते हैं और वो तय करते हैं कि कौन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का जज होगा। ये दुनिया की संभवतः अकेली जुडिशरी है जो अपनी नियुक्ति खुद करती है। ये एक अजीब सी स्थिति है। तो फिर इसमें संतुलन कहाँ से आएगा? आप तय करेंगे कि मैं अपने किसी दोस्त के रिश्तेदार को बना देता हूँ, या आप तय करेंगे कि इसके साथ हमारा आगे ये हमारा समधी बनने वाला है तो इसके इस, इसको मैं जज बना दूँ। इस तरह से अगर इस देश में जुडिशरी में नियुक्ति होगी और उसमें कार्यपालिका की कोई भूमिका नहीं होगी और जजेस के खिलाफ तो जनता भी उसके खिलाफ वोट नहीं डाल सकती है, उनके खिलाफ इंपीचमेंट लगभग असंभव है, उनको हटाना लगभग असंभव प्रक्रिया है। तो जजों ने दरअसल एक क्लब की तरह पूरे पूरे प्रोसेस को हाईजैक कर लिया है और वो तय करने लगे हैं कि कौन जज बनेगा। तो ऐसी जुडिशरी कैसे ईमानदार होगी, ये पूछ एक और देखिए ये इस जुडिशरी का का जो अकर्मण्यता है वो इस बात से भी साबित होती है कि ये देश सबसे ज़्यादा पेंडिंग केसेस वाला देश है। इस समय मैं आंकड़े देख रहा था आज सुबह, तो दो करोड़ इक्यासी लाख का मुझे कुछ जगहों पर मिला कि इतने केसेस पेंडिंग हैं। इसका मतलब फैसला लिख ही नहीं पा रहे हैं, आप ये तय ही नहीं कर पा रहे हैं कि इस केस में आपको फैसला क्या लिखना है। आप बरसों बरसों तक डेट्स डाल पर डेट्स डाल रहे हैं। क्यों नहीं आप एक एफिशिएंट जुडिशियरी की तरह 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 काम कर रहे हैं? क्यों आपको लंबी लंबी छुट्टियाँ चाहिए गर्मियों की? आप पूरी पूरी आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट खाली हो जाता है। एक जब जो एक एक बेंच काम करता है पूरी के पूरे सारे जज छुट्टियाँ मनाने चले जाते हैं। और ऐसा है तो आप दस जज और रख लीजिए, बीस जज और रख लीजिए, आप लोअर जुडिशरी में नई नियुक्तियाँ कीजिए। तो दरअसल ये एक इनएफिशिएंट किस्म की जुडिशरी है, इसको बताने के लिए मुझे ज़रूरत नहीं है। आप इस देश की किसी भी अदालत में जाएँगे तो जिस तरह से केसेस टलते हैं, उससे आपको ये तो लगेगा ही कि एक इनएफिशिएंट संस्था है, इसमें एफिशिएंसी की बहुत सख्त कमी है और इस वजह से आप लगातार लोगों को परेशान कर रहे हैं। तो इस एक सबसे बड़ी समस्या ये है कि आपने एक इनएफिशिएंसी पैदा की, आप अपने आप की नियुक्तियाँ खुद कर ले रहे हैं और ज, ज, पूरी जुडिशरी में रिश्तेदार भर, भरे पड़े हैं, कुछ खास वर्गों के लोग भरे पड़े हैं, कुछ खास समूहों के लोग भरे पड़े हैं। ये जुडिशरी की दूसरी प्रॉब्लम भी है कि इस देश की जुडिशरी जो है, ये पार्लियामेंट ने ये जाँच जानने के लिए कि इस देश की जुडिशरी में कौन लोग आ रहे हैं और कौन नहीं आ रहे हैं, एक कमेटी बनाई थी। उस समय के सांसद कड़िया मुंडा उस कमेटी के अध्यक्ष थे और उन्होंने ये फैसला, ये जानने की कोशिश की थी कि इस देश में जुडिशरी का सामाजिक चरित्र क्या है। और उनको ये पता चला कि इस देश की जुडिशरी मुख्य रूप से सवर्ण वर्चस्व वाली जुडिशरी है और पार्लियामेंट्री कमेटी कर रही है तो जुडिशरी इसकी शिकायत भी नहीं कर पाई क्योंकि पार्लियामेंट इस काम को कर रही थी और पूरे देश की संसद को। और दरअसल इसका मतलब है कि इस देश के 125 करोड़ लोगों को उस समय की जनगणना के हिसाब से ये लग रहा था कि इस काम को किया जाना चाहिए कि इस देश की जुडिशरी को कौन चला रहा है। और इसमें यह पता चला कि कुछ जातियों का इस जुडिशरी में बहुत ज़्यादा वर्चस्व है और वो जातियाँ अगर बहुत एफिशिएंट हैं तो क्यों नहीं फैसले लेती है, फैसले करने में इतनी देरी क्यों है, क्यों अपने जजेस की संख्या नहीं बढ़ाती है। ये पूरी जो समस्या आ रही है ये दरअसल एक बहुत गंभीर समस्या मेरे ख्याल से इस देश की जुडिशरी के पास है। और इस, इसका समाधान दरअसल यही हो सकता है कि इस देश में जजों की संख्या कई कई गुना बढ़ा दी जाए। ये बहुत जरूरी है क्योंकि अगर कैमरे ये संख्या ना बढ़ाई जाए तो इस, इसकी वजह से बहुत सारी और दिक्कतें होंगी। जी तो ये जो देश में जुडिशरी की समस्या है, इस देश में अगर दो करोड़ इक्यासी लाख केसेस पेंडिंग है तो आप समझिए कितने परिवार तबाह हैं और कितने परिवारों को इतनी सारी दिक्कत हो रही है और इसको किस तरह से इस देश में जुडिशरी जो है वो एक रिस्पॉन्सिव जुडिशरी हो, ईमानदार जुडिशरी हो, उसके ऊपर अंकुश हो, उसकी इम्पीचमेंट की जो प्रक्रिया है वो आ, सरल हो। अगर वो गड़बड़ी कर रहा है तो उसको हटाने की प्रक्रिया सरल होनी चाहिए। ये अगर नहीं होता है तो इस देश के बहुत महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूशन को दिक्कत होगी। और इस इस वजह से देखिए देखिए असल में लोगों का विश्वास टूटता है। जब बहुत सारे लोग ये ऐसा करते हैं कि आ, आप जज के पास जा रहे हैं, आप कोर्ट में जा रहे हैं अपना केस लेके, और इसकी वजह से अगर दिक्कत होने लगी है, लोग लोग को वो फैसला नहीं मिल रहा है जो उनको चाहिए, हो सकता है वो मनमाना फैसला ना हो, लेकिन कम से कम न्याय तो मिलना चाहिए, टाइम पर उनको फैसले तो मिलने चाहिए। दरअसल इस बीच में जो आपके कमेंट आ रहे हैं उसमें मैं लगातार जस्टिस कर्नन की तारीफ़ देख रहा हूँ। मुझे लगता है कि जस्टिस कर्नन ने अगर उस समय ये आवाज़ ना उठाई होती तो आज इन चार जजेस की आवाज़ को भी असल में दरअसल कुछ दबा दिया जाता, ये समस्या इस रूप में आती। जस्टिस कर्नन ने बिल्कुल मुझे लगता है कि उस समय वो एक जो अकेले खड़े हो जाना, पूरे तूफ़ान के खिलाफ अकेले खड़े हो जाना, ये असल में उन्होंने काम किया था और बहुत साहस का काम था ये बताना कि जुडिशियरी में करप्शन है, जुडिशियरी में भाई भतीजावाद है, जुडिशियरी में जो केसेस का फैसला होता है वो बहुत मनमाने ढंग से होता है। इस बात, ये बात अब सतह पे आ गई है तो ये एक अच्छी स्थिति है और मुझे लगता है कि जुडिशरी को लेकर जो बहस है वो तेज होनी चाहिए। कोई भी संस्था विवादों से, कोई भी संस्था सवालों से परे नहीं होनी चाहिए। इस पर अगर कोई प्रश्न उठता है तो इसको एक अपने ऊपर हमले की तरह नहीं लेना चाहिए। ये अगर कोई समस्या आ रही है तो आप मान कर चलिए ना, कोई समस्या आप में हो सकती है। आप हैं क्या मतलब ऐसा क्या कि आप में कोई समस्या नहीं हो सकती है? आपने, आप भी इसी समाज से में पैदा हुए हैं, उसी तरह से आप पले बढ़े हैं, शिक्षित हुए हैं, आप वही खाते हैं, आप वही हवा सांस लेते हैं, तो कोई ऐसी वजह नहीं है कि आप सारे विवादों से परे रहें और कोई आलोचना हो तो आप उसको जेल में डाल दें। ये कितनी शर्मनाक बात है। आप आप आलोचनाओं से खुद को परे क्यों मान रहे हैं? ये दरअसल एक बहुत गंभीर समस्या है इस देश के एक महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूशन को का इस तरह से संदेह के घेरे में आना। इस समय मुझे बार बार जस्टिस कर्नन से हुई अपनी मुलाकातें याद आ रही हैं और उन्होंने जो कहा था कि ठीक है, इस समय हमारे लोग भी, हमारे जो समाज के लोग हैं और देश के लोग हैं, वो मेरी बात समझ नहीं पा रहे हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। लेकिन आज की तारीख में, आज जब आप 12 जनवरी 2017 को आप ये कह सकते हैं, बहुत गर्व से कह सकते हैं जो लोग जस्टिस कर्नन के साथ थे कि हम सही व्यक्ति के साथ थे, सही सवाल पर उनके साथ थे और हम न्याय के साथ थे। जस्टिस कर्नन के साथ इस देश ने बहुत अन्याय किया है और अन्याय उन लोगों ने भी किया है जो जस्टिस कर्नन के साथ जब हो रहा था वो उस समय जो लोग चुप थे वो भी मेरे ख्याल से उस अन्याय में भागीदार थे। आज समय यह है कि इस समय हमको जुडिशरी में एक आमूल चूल परिवर्तन की बात करनी चाहिए और वो सवाल उठाए जाने चाहिए जो सवाल दरअसल नहीं उठाए गए थे। और इस तरह से हम एक देश के हित में काम कर रहे होंगे अगर हम ये प्रश्न उठाते हैं जो प्रश्न अभी तक अनुत्तरित थे इस बारे में। और अगर आपके, मुझे लगता है कि ये विवाद अभी कुछ दिन तक और चलेगा, ये एक बड़ा प्रश्न है और इस प्रश्न पर अभी और बातचीत होगी। खास करके जजेज की नियुक्ति कैसी हो, इसमें मेरा स्पष्ट मानना है कि पार्लियामेंट की, सरकार की कोई भूमिका होनी चाहिए। अगर उन्होंने गलत जज चुने हैं तो पाँच साल में हम उनको दंडित कर सकते हैं, हम उनको सजा दे सकते हैं, उनको हम हटा सकते हैं। लेकिन जजेज के खिलाफ हम क्या कर सकते हैं? जजेज ने अगर खुद ही जज चुन लिया और वो जज अगर गलत फैसला दे रहा है, बेईमानी कर रहा है, तो हमारे पास दरअसल विकल्प क्या है? हम किस किस तरह से असहाय हो जाते हैं? तो ये मेरे ख्याल से एक बुरी स्थिति है। जुडिशरी के सिलेक्शन में निश्चित रूप से सरकार की एक भूमिका होनी चाहिए। और दूसरा कि इस देश के संविधान में इंडियन जुडिशियल कमीशन का एक जो अपॉइंटमेंट कमीशन होता है, आयोग की बात है, जब सब पदों के लिए, सरकारी पदों के लिए परीक्षाएँ हो रही हैं तो जुडिशरी में बगैर किसी परीक्षा के, बगैर किसी जाँच के कोई व्यक्ति क्यों बैठ जाएगा, ये प्रश्न उठ, उठना चाहिए। निश्चित रूप से एक उनके नियुक्ति के लिए एक आयोग होना चाहिए जिसका प्रावधान संविधान के अंदर है। तो इससे क्या होगा कि जो अच्छे पढ़े लिखे जानकार लोग जुडिशरी में आएँगे। अभी जैसे एक जज ने कहा कि मोर और मोरनी मतलब आप आप कल्पना कीजिए इस देश का हाई कोर्ट का जज ये बोल रहा है कि मोरनी मोर के आँसू पी के गर्भवती हो जाती है और उसने पिछले 20-25 साल में क्या क्या फैसले दिए होंगे आप कल्पना कर सकते हैं। तो और वो जज खुद को मानता है कि हम आलोचना से परे हैं, अगर आप इसकी आलोचना करेंगे तो कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट के तहत आपको सजा दे सकता है। तो इस तरह के अशिक्षित, अनपढ़, अंधविश्वासी जज इस समय जुडिशरी में बैठे हुए हैं। मुझे लगता है कि ये एक समय है जबकि जुडिशरी में एक मेजर रिफॉर्म की ज़रूरत है और जजों की नियुक्ति के लिए एक आयोग होना चाहिए, उसकी परीक्षा होनी चाहिए, उसमें इंटरव्यूज़ होने चाहिए, उसमें रिजर्वेशन का प्रावधान होना चाहिए। इस, ये अगर होता है, अगर न्यायपालिका रिप्रेजेंटेटिव होती है, ये कितनी शर्मनाक बात है कि आज़ादी के बाद से अब तक सिर्फ़ छह जज जो हैं, वो महिलाएँ हुई हैं। इस समय सुप्रीम कोर्ट में एक भी शेड्यूल्ड कास्ट का जज नहीं है। अब इसको लेकर देश चिंतित भी नहीं है मुझे लगता है पर्याप्त रूप से कि एक पूरा, पूरी आबादी, लगभग 25 करोड़ की आबादी से एक व्यक्ति उनको नहीं मिल रहा है जो कि जज बन सकता है। आप अगर ये इंडियन जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन जैसी एक चीज़ होती तो निश्चित रूप से उस प्रक्रिया के तहत और संवैधानिक प्रावधानों के तहत कुछ अच्छे जज हर जाति और समुदाय से आते और लोगों को भरोसा होता कि अपने लोग, सब तरह के लोग वहाँ बैठे हुए हैं, एक सतरंगी किस्म की न्यायपालिका है, सबके सवालों को सुनती है, उसमें महिलाएँ हैं, आदिवासी हैं, दलित हैं, अल्पसंख्यक हैं, अल्पसंख्यकों के भी अलग अलग समुदाय हैं। अगर इस तरह की जुडिशरी होती तो ये जुडिशरी कितना भरोसा पैदा करती। इसके मुकाबले सिर्फ़ एक जाति लगभग आधी जुडिशरी देती है, ब्राह्मण जाति के लगभग आधी जुडिशरी है। उनकी न्याय क्षमता पर मैं संदेह नहीं कर रहा हूँ कि ब्राह्मण न्याय कर सकता है कि नहीं कर सकता है, लेकिन एक ही जाति जो मुश्किल से ढाई या तीन परसेंट आबादी होगी उसकी, और उसमें भी उसका भी पुरुष मतलब डेढ़ प्रतिशत आबादी इस देश की जुडिशरी के आधे हिस्से पर बैठा हुआ है हायर जुडिशरी में, और लगता है आपको कि कोई समस्या नहीं है, बड़ी नॉर्मल चीज़ है। तो मुझे लगता है कि ऐसे व्यक्तियों को अपने दिमाग की जाँच करानी चाहिए। अगर किसी को लगता है कि डेढ़ प्रतिशत आबादी पचास प्रतिशत जुडिशरी पर कब्जा करके बैठी हुई है और वो एक दूसरे के अक्सर रिश्तेदार भी होते हैं क्योंकि खुद ही खुद को चुनना होता है, अब अगला जज चुनना होता है, तो ये अगर आपको समस्या मूलक नहीं लगता है तो इस देश में फिर कोई समस्या नहीं है, सब कुछ फिर ठीक ठाक ही चल रहा है। मुझे लगता है कि यह समस्या मूलक है, एक जाति का इतना ज़्यादा वर्चस्व नहीं होना चाहिए। उस जाति के किसी व्यक्ति की मंशा पर मैं शक नहीं कर रहा हूँ, वो हो सकता है कि अच्छे लोग हों, ईमानदार हों, लेकिन एक जाति इतना स्पेस कैसे घेर के रह सकती है? इसका मतलब क्या बाकी जातियों में कोई कोई कमी है, कोई उनमें क्षमताएँ नहीं है, क्या वो कुछ गलत खाते हैं, क्या उनके खून में कोई समस्या है? बाकी जातियाँ क्यों जज नहीं पैदा कर सकते? आप आखिर आप में ऐसा क्या है भाई? आपने ऐसा, आप क्या खाते हैं ऐसा कि आपको ज़्यादा ज्ञान आ जाता है? आपके आपके ज्ञान की परीक्षाएँ हम लगातार देख ही रहे हैं कि आप में कितना ज्ञान है। तो ये दरअसल मुझे लगता है कि ऐसा समय है जिस समय न्यायपालिका को लेकर बहस तेज हुई है। आप सब इस बहस में शामिल हों। सिर्फ एक मैं आपको चेतावनी देता हूँ और एक अलर्ट भी देता हूँ कि जुडिशियरी में जजों की मंशा पर प्रश्न करना जो है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मामला बनता है। लेकिन अब जबकि खुद जजेज, सुप्रीम कोर्ट के चार जज चीफ जस्टिस की मंशा पर प्रश्न कर रहे हैं, उस समय कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मामला शायद आपकी कोई आलोचना न बनाए, लेकिन आप इस बात को लेकर सतर्क रहें कि आप जो आलोचना कर रहे हैं उसमें कोई अपमानजनक बात न हो, गाली गाली गलौज न हो। इस बात की सावधानी आप बरतें, क्योंकि अल्टीमेटली होता क्या है कि आप जिस समय जोश में होते हैं उसमें बहुत कुछ बोल जाते हैं और इसके इम्प्लीकेशन, इसका नतीजा जो है वो झेलने के लिए आप अक्सर अकेले होते हैं। भारत में खास करके बहुजन समाज के लोग इतने सचेत नहीं हैं कि अपनी आवाज़ उठाने वालों के पक्ष में वो खड़े हों, उनके केसेज लड़ें, जब वो कोई केस लड़ रहे हैं तो उनके परिवार को संभालें। इतने सचेत लोग बहुजन समाज में मुझे अभी तक नहीं दिखे हैं। कुछ लोग होंगे, अच्छे लोग सब जगह होते हैं, लेकिन वो लड़ाई दरअसल फिर आपकी लड़ाई हो जाएगी अगर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का एक मुकदमा आप पे हो गया तो। तो सावधान रहें, सतर्क रहें, भाषा का एक संयम बनाए रखें। मुझे मालूम है कि मैं जो बोल रहा हूँ वो उसमें भी हो सकता है कि कोई कंटेम्प्ट किसी को लगे, तो इसके कंसिक्वेंस चूंकि मैं झेलने के लिए तैयार हूँ इसलिए मैं ये बोल रहा हूँ। तो और इसको मेरे ख्याल से बहुत स्पष्ट रूप से आपको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट भी एक बार देख लेना चाहिए अगर आप जुडिशरी पर कोई टिप्पणी कर रहे हैं। लेकिन अब इस समय जबकि खुद सुप्रीम कोर्ट के चार सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं वो जब खुद जुडिशरी पर प्रश्न कर रहे हैं, तो इस समय मुझे लगता है कि ये बहस खुल गई है, इस पर और बात हो सकती है। और इस बात को करना मेरे, मेरे ख्याल से मैं हम जो सब लोग इसको कर रहे हैं ये देश हित का काम है, राष्ट्रहित का काम है। आप सब लोग इस बातचीत में शामिल हुए। इस कार्यक्रम का नाम हालांकि दिलीप मंडल की पाठशाला है, इसमें थोड़ा अहंकार भी आपको दिखता होगा, लेकिन ये सिर्फ नाम है। आप सारे लोगों के कमेंट्स में नीचे देख पा रहा हूँ कि आप इस पर क्या कमेंट कर रहे हैं और उसके हिसाब से भी मैंने अपनी बातचीत को रखने की कोशिश की। तो हम सब लोग इस बातचीत को आगे रखें। और मेरा जैसे ये है कि जैसे एक मनोज यादव जी कह रहे हैं कि अपने भाषण को यूट्यूब पर डालें, तो बहुत सारे चैनल्स मेरे वीडियो को डाउनलोड करके ऑलरेडी यूट्यूब पर डाल रहे हैं और काफ़ी लोग इसे देख रहे हैं और सराह रहे हैं। बहुत सारे फ़ोन कॉल्स मेरे पास आए हैं। तो लगातार हम, मुझे उम्मीद है, अपने आप से मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ कि इसको मैं जारी रख पाऊँगा और आप लोगों के सवाल इसी तरह से आते रहें और हम लोग कुछ वो सवाल जो दरअसल नहीं पूछे जाते हैं, मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं पूछता है, चैनल ये जो सवाल नहीं उठाते हैं, उसको हम लोग यहाँ उठा पाएँ।
इसी उम्मीद के साथ मैं अपनी बातचीत खत्म करता हूँ। आखिरी बात सिर्फ ये है कि जुडिशरी अब बहस के दायरे में है, इससे अच्छा इस देश में कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि वो एक इनएफिशिएंट संस्था है, उसमें करप्शन भी उतना ही है जितनी बात बाकी संस्थाओं में है। ये घनघोर रूप से जातिवादी और परिवारवादी संस्था है, ये मेरी स्पष्ट मान्यता है। और इसको अगर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता है तो मैं इतनी बातों को तो साबित करने के लिए हम सब लोगों के पास तथ्य होंगे, तो हम लोग इस बात को और आगे बढ़ाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, आभार आपका जुड़े रहने के लिए। Thank you.